एक बार एक शिष्य ने विनम्रता पूर्वक अपने गुरु जी से पूछा, गुरु जी, कुछ लोग कहते हैं कि जीवन एक संघर्ष है, कुछ अन्य कहते हैं कि जीवन एक खेल है और कुछ जीवन को एक उत्सब की संघ्या देते हैं, इनमें कौन सही है? गुरु जी ने ततकाल बड़े ही धर्यपूर्वक उत्तर दिया, उत्र, जिन्हें गुरु नहीं मिला उनके लिए जीवन एक संघर्ष है, जिन्हें गुरु मिल गया उनका जीवन एक खेल है और जो लोग गुरु द्वारा बताये गए मार पर चलने लगते हैं, मात्र वेही जीवन को एक उत्सब का नाम देने का साहस चुटा पाते हैं, यह उत्तर सुनने के बाद भी शिष्य पूरी तरह से संतुष्ट न था, गुरु जी को इसका आभास हो गया, वे कहने लगे, लोग तुम्हें इसी संदर्व में एक कहानी सुनाता हूं, ज्यान से सुनोगे त जहले तो मंद मंद मुस्क्राएं और फिर बड़े सनेह पूर्वक कहने लगे, मुझी तुमसे गुरु दक्षिना में एक थेला भर के सुखी पत्तियां चाहिए, ला सकोगे। वे तीनो मन ही मन बहुत प्रसन हुए क्योंकि उन्हें लगा कि वे बड़ी आसानी से अपने गुरु जी की इच्छा पूरी कर सकेंगे, सुखी पत्तियां तो जंगल में सर्वत्र बिखरी ही रहती हैं। वे उत्साह पूर्वक एक ही स्वर में बोले, जी गुरु जैसी आ अब वे तीनों शिष्य चलते चलते एक समीपस्त जंगल में पहुँच चुके थे, लेकिन ये देखकर कि वहाँ पर तो सूखी पत्तियां केवल एक मुठी भर ही थी, उनके आश्चर्य का ठिकाना न रहा, वे सोच में पढ़ गए कि आखिर जंगल से कौन सूखी पत्तिय अब उस किसान ने उनसे क्षमायाचना करते हुए, उन्हें ये बताया कि वह उनकी मदद नहीं कर सकता क्योंकि उसने सूखी पत्तियों का इंधन के रूप में पहले ही उप्योग कर लिया था, अब बे तीनो, पास में ही बसे एक गाउव की और इस आशा से बढ़ने लगे थे की हो सकता है वहाँ उस गाउव में उनकी कोई सहायता कर सके, बहाँ पहुँचकर उन्होंने जब एक व्यापारी को देखा तो बड़ी उम्मीद से उससे एक थेला भर सूखी पत्तियां देने क प्रार्थना करने लगे लेकिन उन्हें फिर से एक बार निराशा ही हाथ आई क्योंकि उस व्यापारी ने तो पहले ही कुछ पैसे कमाने के लिए सूखी पत्तियों के दोने बना कर बेच दिये थे लेकिन उस व्यापारी ने उदारता दिखाते हुए उन्हें एक बुई मा का पता बताया जो सूखी पत्तियां एकत्रत किया करती थी पर भाग्य ने यहाँ पर भी उनका साथ नहीं दिया क्योंकि वह भूई मा तो उन उन पत्तियों को अलग-अलग करके कई प्रकार की ओष्धियां बनाया करती थी अब निराश होकर वे तीनों खाली हाथ ही गुरु गुरु जी ने उन्हें देखते ही स्नेह पूर्वक पूछा, पुत्रों, ले आये गुरुदक्षिना। तीनों ने सर जुका लिया, गुरु जी द्वारा दो बारा पूछे जाने पर उनमें से एक शिश्य कहने लगा, गुरु देव, हम आपकी इच्छा पूरी नहीं कर पाए, हमने सोचा था कि सूखी पत्तियां तो जंगल में सरवत्र बिखरी ही रहती होंगी, लेकिन बड़े ह आश्चरे की बात है कि लोग उनका भी कितनी तरह से उप्योग करते हैं, गुरु जी फिर पहले ही कि तरह मुस्कराते हुए प्रेम पूर्वग बोले, निराश क्यों होते हो, प्रसन हो जाओ और यही ज्यान की सूखी पत्तियां भी व्यर्थ नहीं हुआ करती, बलकि उनक अची तरह से ज्यात हो गया है कि आप क्या कहना चाहते हैं, आपका संकेत, वस्तुतह इसी ओर है न कि जब सर्वत्र सुलब सूखी पत्तियां भी निरर्थकिया बेकार नहीं होती है, तो फिर हम कैसे, किसी भी वस्तु या व्यक्ति को छोटा और महत्वहीन मान कर उसका ते से मिले तो उसे ही अथायोग्य मान देने का भरसक प्रयास करें ताकि आपस में सत्भावना, सहानो भूती एवं सहिश्नुता का विस्तार होता रहे और हमारा जीवन संगर्ष के बजाए उत्सव बन सके दूसरे, यदी जीवन को एक खेल ही माना जाए तो बहतर यही होगा कि हम निर्विक्षिप, स्वास्थ एवं शान प्रतियोगिता में ही भाग ले और अपने निश्पादन तथा निर्मान को उचाई के शिखर पर ले जाने का अथक प्रयास करें, अप्षिश्य पूरी तरह से संतुष्ट था, आन्तत, मैं यही कहना चाहती हूँ कि यदी हम मान, वचन और कार्मिन तीनों ही स्तरों पर इस कहानी का मुल्याकन करें, तो भी यह कहानी खरी ही उतरेगी, सबके प्रतिपूर्वाग्रा से मुक्त मन वाला व्यक्ति अपने वचनों से कभी भी किसी को आहत करने का दुसाहस नहीं करता और उसकी यही उर्चा उसके पुर